इस वीडियो के अंदर मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ बैटल थ्रू the heaven के सीजन फाइव के एपिसोड 66 को, जो कि एक नोवेल बेस्ड एक्सप्लेनेशन है। और यहाँ पे आपने लास्ट एपिसोड के अंदर देखा था कि जियान ने उन वैली के एक एल्डर को मार दिया था और फिर जिन बचे हुए एल्डर को मारने के लिए जा रहा होता तभी वहाँ पे आ जाती पॉइजन सेक्ट की लीडर। और यहाँ पे जो यान वुटन था, जो क्वीन मेडुसा से मार खा रहा होता है, वो पीछे हट जाता है और अपने मुंह का खून पोंछ के पॉइजन गर्ल के पास पहुंच जाता है और उसे ग्रीट करते हुए बोलता है, पहले तो यहाँ पे सभी चीजें एकदम से कंट्रोल में थी, पर ये मुंह वैली की एल्डर ने सारा रायता फैला दिया, क्योंकि ये मामूली से यान लाइंस के लीडर से हार गए, जो कि एक डाउन लेवल का वॉरियर ही है। पर अब जैसा कि पॉइजन सेक्ट की लीडर जो कि एक डाउजो में अब यहाँ पे आ चुकी है, इस वजह से अब इस मामूली से जीवा एम्पायर को हराना कोई बड़ी बात नहीं होगी हम लोगों के लिए। और जब क्वीन मेडुसा भी उस व्हाइट हेयर वाली लड़की को देखती तो वो भी काफी सीरियस हो जाती है और उसे घूरने लगती है। और यहाँ पे जियान भी उन मुंह वैली के एल्डर को छोड़कर क्वीन मेडुसा के पास आ जाता है, जिसके सामने खड़ी हुई थी पॉइजन सेक्ट की लीडर। और यहाँ पे जो जीमा एम्पायर के लोग थे वो भी उसे देखकर काफी ज्यादा डर जाते हैं। आइस एम्पायर भी बोलते कि इसको भी अभी आना था। और यहाँ पे जो जियान का भाई जीडिंग था वो तो उम्मीद ही हार देता है अब जीतने की। और यहाँ पे जियान भी उस लड़की को ध्यान से देखने लगता है और अपने मन में बोलता है, इस लड़की की जो पावर वो तो सच में काफी ज्यादा कमाल की है, क्योंकि इसका जो लेवल है वो क्वीन मेडुसा जितना है। और तभी क्वीन मेडुसा भी जियान से एकदम हल्की आवाज में बोलती है, पॉइजन सेक्ट की लीडर है और ये काफी ज्यादा खतरनाक है, इस वजह से तुम्हें थोड़ा सा केयरफुल रहना होगा। और जब जियान क्वीन मेडुसा की आवाज में थोड़ा सा डर देखता तो वो काफी ज्यादा शॉक हो जाता है और क्वीन मेडुसा से पूछता है, क्या तुम इसे संभाल सकती हो? तो सुन के क्वीन मेडुसा एकदम डायरेक्ट बोलती है, इसे संभालना मेरे लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि इससे पहले भी हम दोनों की फाइट हो चुकी है जिसमें हम दोनों ने एक दूसरे को काफी ज्यादा सीरियसली इंजर्ड कर दिया था और अब तो मेरी हालत थोड़ी सी और भी खराब हो चुकी है, इस वजह से इसे हराना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। तो जिन बोलता है कि ठीक है, पर तुम्हें इसे थोड़ी देर के लिए तो संभालना ही होगा, तब तक के लिए मैं यान भूटान को उसकी औकात दिखा दूंगा। और बची हुई वो दोनों मुंह वैली की एल्डर वो तो फाइट में बीच में नहीं आएंगी, क्योंकि अब उन्हें उनकी औकात पता चल चुकी है। मगर उन तीनों सेक्ट के वॉरियर ने जीवा एम्पायर के ऊपर हमला कर दिया तो इसलिए एक सेक्ट के लोग और यान अलायंस के लोग उन लोगों को नहीं रोक पाएंगे और हम लोग इस फाइट को हार जाएंगे, इसलिए हम लोगों को किसी भी कीमत पर ऐसा होने से रोकना होगा। और ऐसी क्वीन मेडुसा और जियान काफी सारी बातों पर डिस्कस कर रहे होती है। और यहाँ पे दूसरी पार्टी में भी डिस्कशन चल रहा होता है, जहाँ पर यान भूटान सारा इल्जाम उन तीनों मुंह वैली के एल्डर के ऊपर डाल देता है और पॉइजन सेक्ट लीडर से बोलता है कि ये तीनों एल्डर इतने ज्यादा नाकारा है कि ये तीनों एक डाउन लेवल की वॉरियर को भी नहीं संभाल पाए। तो ये सुन के बचे हुए दो एल्डर गुस्से में आ जाते हैं और यान भूटान से बोलते हैं, वो लड़का कोई मामूली लड़का नहीं, उसके पास इतनी सारी दाऊ टेक्निक है जिससे वो तुम्हें भी छठी का दूध याद दिला देगा। तो ये सुन के जो यान भूटान होता है वो जोर जोर से हंसने लगता है और बोलता है, भले उस लड़की के पास काफी सारी पावरफुल और काफी अच्छी डाउ टेक्निक हो, पर वो है तो एक डाउ वांगी, इस वजह से अब तुम फालतू की रीजन देना बंद करो, अब तुम्हारी बेइज्जती हो चुकी है पूरे समाज के बीच में, ये बात तुम एक्सेप्ट कर लो। और ये सब बातें यान भूटान इसलिए बोला था क्योंकि उनकी वजह से उसे क्वीन मेडुसा के हाथों बुरी तरीके से पिटना पड़ा। अगर वो सही टाइम पर जियान को हरा देते तो फिर आकर वो क्वीन मेडुसा से पिटने से उसे बचा लेते। और ये ये सब सुन के उन एल्डर को गुस्सा आ जाता है और वो यान वुटान से बोलते हैं, ओए साले अपनी औकात में हम तो उसे डरते वरते थोड़ी ना है। तो ये सुन के यान वुटान बोलता है, सालो रस्सी जल गई पर बल नहीं गया, क्योंकि जो तुम्हारी टेक्निक थी अब वो पूरी तरीके से नष्ट हो चुकी है, इस वजह से अब तुम मेरे सामने एक मामूली से डाउ वांग हो, इसलिए अब तुम दोनों अपनी औकात में रहो। ये सुनकर उन एल्डर को काफी गुस्सा आता है, पर तभी पॉइजन सेक्ट लीडर बोलती है, तुम तीनों अपनी नौटंकी बंद करो और तुम दोनों मुंह वैली के एल्डर जाकर मिलिट्री के पास खड़े हो जाओ। तो ये सुनकर मुंह वैली के एल्डर भी अपने गुस्से को पी जाते और जाकर मिलिट्री के पास खड़े हो जाते हैं। और यहाँ पे पॉइजन गर्ल क्वीन मेडुसा की तरफ देखते हुए यान वूटान से बोलती है कि मैं इसे संभालती और तुम इस दो कौड़ी के डाउंग लड़के को संभालो। और फिर उसकी नजर पड़ती है जियान के ऊपर, जिसे देखती कर उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है, क्योंकि ये पॉइजन सेक्ट कोई और नहीं है जियान की लिटिल फेरी डॉक्टर। उसका जो दिखावटी एटीट्यूड होता है एकदम से चेंज हो जाता है और उसके जो एक्सप्रेशन होते हैं वो बहुत ही ज्यादा मासूम हो जाते हैं। ये सब देख के जो यान वूटान होता है वो भी काफी ज्यादा शॉक हो जाता है, क्योंकि उसने आज से पहले कभी भी पॉइजन सेक्ट लीडर को इस तरीके से नहीं देखा था। वो बहुत ही ज्यादा रूथलेस थी, इसलिए वो पूछता है पॉइजन सेक्ट लीडर कुछ प्रॉब्लम है क्या? पर लिटिल फेरी डॉक्टर इस बात का कोई भी रिप्लाई नहीं देती और अपने पुराने फ्लैशबैक में चली जाती है, जहां पर उसने अपनी लाइफ के कुछ हसीन पल उसने जियान के साथ बिताए थे। और फिर थोड़ी देर बाद यान वूटान से बोलती कि मैं इस लड़की को तुम्हारे हवाले कर रही हूँ, इसे तुम्हें संभालना। ये सुनती कर यान वूटान बोलता है आप इस लड़की की बिल्कुल भी टेंशन मत लो, इसको मैं ऐसी मौत दूंगा इसने कभी सोची भी नहीं होगी। ये सुनती कर लिटिल फेरी डॉक्टर के एकदम से हवा बदल जाती है और वो यान वूटान की तरफ देखते हुए बोलती है ऐसा करने की गलती से भी गलती मत कर देना, क्योंकि ये लड़का मुझे किसी भी कीमत पे जिंदा चाहिए। ये बात सुनती जो यान वूटान होता है एकदम से शॉक हो जाता है, क्योंकि जब से वो पॉइजन सेक्ट लीडर से मिला है तब से उसने देखा ये लड़की इतनी ज्यादा खतरनाक है, ये किसी को मारने से पहले एक बार भी नहीं सोचती है और इसने काफी सारे लोगों को बिना सोचे समझे मार डाला है, पर ये पहली बार किसी को बचाने के लिए मुझसे रिक्वेस्ट कर रही है। इसलिए वो वही बोलता है कि ठीक है जैसा आप चाहो वैसा ही होगा, पर जब अपन दोनों इन दोनों से फाइट करोगे तब मैं अपनी आर्मी से भी बोल दूंगा जो जाकर जीवा एम्पायर के ऊपर हमला कर देगी, इससे हमारी फाइट का कोई भी नतीजा निकले पर हम लोग जीवा एम्पायर को जरूर जीत लेंगे। ये सुनकर लिटिल फेरी डॉक्टर बोलती कि ऐसा करने की तुम्हें कोई भी जरूरत नहीं है। ये सुनकर जो यान वूटान होता है फिर से एकदम से शॉक हो जाता है, क्योंकि ये वाला जो प्लान बनाने वाली कोई और नहीं वो थी लिटिल फेरी डॉक्टर ही। और जब वो देखते कि ये सुन के यान वूटान को सदमा लग चुका है, इस वजह से वो बोलती है जब मैं क्वीन मेडुसा को हरा दूंगी तो ये लोग खुद ही हार मान लेंगे मेरे सामने और घुटनों के बल बैठ जाएंगे। तो ये सुनते यान वूटान बोलता है कि ठीक है जैसा आप बोलो, और वो तैयार हो जाता है फाइट करने के लिए। तभी लिटिल फेरी डॉक्टर क्वीन मेडुसा की तरफ देखती और बोलती है क्वीन मेडुसा मैं तुम्हें एक आखिरी मौका दे रही हूँ, अगर तुम मेरे सामने हार मान जाती हो तो मैं तुम्हारे सेक्ट और तुम्हें बख्श दूंगी और तुम्हें रहने के लिए काफी बड़ा जमीन का टुकड़ा भी दूंगी। ये सुनती क्वीन मेडुसा अपने स्वैग में जवाब देती है तुम्हें मुझ पे और मेरे क्लैन के ऊपर कोई भी कृपा करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं क्वीन मेडुसा कभी भी किसी के सामने नहीं झुकती हूँ, इसलिए अपनी भीख अपने पास रखो और वैसे भी आज जरूरत तुम्हें पड़ेगी भीख मांगने की। तो ये सुन के लिटिल फेरी डॉक्टर बोलती है फिर ठीक है आज मैं तुम्हारा और तुम्हारे इस नेट सेक्ट का नाम और निशान मिटा डालूंगी इस दुई की कॉन्टिनेंट से। तो इस सुन के क्वीन मेडुसा बोलती है तो ठीक है ना, तो आजा ट्राई कर ले कौन किसका नाम मिटालता है। और ये बगल में खड़ा हुआ जियान ग्रीट करते हुए लिटिल फेरी डॉक्टर से बोलता है क्या तुम ही पॉइजन सेक्ट की लीडर हो? ये सवाल जियान इसलिए पूछ रहा होता है क्योंकि उसके अंदर से उसे बहुत ही ज्यादा जाना पहचाना सा ऑरा फील हो रहा होता है। और यहीं पे लिटिल फेरी डॉक्टर जब ये सुनती है तो एकदम से उसके हाव भाव चेंज हो जाते और वो जियान से बोलती है हाँ मैं ही हूँ, पर तुम कौन हो? तो जियान बोलता है कि मैं हूँ यान अलायंस का लीडर जियान। ये सुनती है लिटिल फेरी डॉक्टर को एकदम से झटका सा लग जाता है और वो अपनी मुट्ठी को कस के दबाते हुए बोलती है मैं तुम्हें एक ऑफर देती हूँ, अगर तुम मेरे सामने हार मान जाती हो तो मैं तुम्हें और तुम्हारी यान अलायंस के लोगों को छोड़ दूंगी, किसी को एक खरोंच भी नहीं आएगी। ये सुनती जो यान वूटान होता है उसे एकदम से झटका सा लग जाता है और वो तभी ये क्या चल रहा है, ये पॉइजन सेक्ट लीडर जो किसी को मारने से पहले एक बार नहीं सोचती, लोगों की गर्दन ऐसे उड़ाती जैसे मूली को काट रही हो, ये जिंदा छोड़ने की बातें कर रही है। पर तभी वो जियान को देखता है और अपने घोड़े दौड़ाना स्टार्ट करता है और तभी उसके दिमाग में एक थॉट आता है और वो बोलता है कहीं हमारी पॉइजन सेक्ट लीडर को कहीं इस लड़के से प्यार तो नहीं हो गया जो इस तरीके की बहकी बहकी बातें करने में लगी हुई है। और यहाँ पे जियान को क्वीन मेडुसा के साथ रहते रहते उसकी संगति का असर हो चुका होता है, इस वजह से वो बोलता है मैं यहाँ पर किसी के सामने हार मानने के लिए नहीं आया हूँ, इसलिए ये बात तो अपने दिमाग से निकाल दो कि मैं तुम्हारे सामने हार मानने वाला हूँ। ये सुनकर लिटिल फेट डॉक्टर क्वीन मेडुसा की तरफ देखते हुए बोलती है, लगता है कि तुम इस क्वीन मेडुसा की दम पे उचक रहे हो क्योंकि तुम्हारी सबसे पावरफुल सपोर्टर यही है, इसलिए तुम देखते जाओ मैं इसे किस तरीके से हराती हूँ और फिर उसके बाद तुम खुद ही हार मान जाओगे मेरे सामने। ये सुनकर क्वीन मेडुसा काफी ज्यादा गुस्से में आ जाती है और बोलती है कि पिछली बार की बार तुम शायद भूल गई हो, इसलिए चलो आज फिर से तुम्हें याद दिला देती हूँ। और अपनी दुखी को रिलीज करती है और हमला कर देती है लिटिल फेट डॉक्टर के ऊपर। और यहीं पे जो यान वोटान होता है वो आ जाता है जियान के सामने और जियान से बोलता है, हरामी लड़के सच में तेरे पास काफी अच्छी दाव स्किल है जिसकी मदद से तूने मू वैली के एल्डर को हरा दिया, पर अब तुझे हराने के बाद मैं उन सभी टेक्निकों को ले लूंगा तुझसे। और ये बोल के यान वूटन अपनी गोल्डन ग्लो से हमला कर देता है जियान के ऊपर, तो जियान भी अपनी पूरी बॉडी के ऊपर ग्लेस फ्लेम को ले आता है और जब वो गोल्डन ग्लो जियान के पास आता है तो जियान की ग्लेस फ्लेम उसे कवर कर लेती है और उसे पूरी तरीके से ग्लेस फ्लेम में कन्वर्ट कर देती है। ये सब देख के यान वूटान काफी ज्यादा शॉक हो जाता है और बोलता है ये तो एक हेवनली फ्लेम है। और तभी वो अपनी गोल्डन शॉट को बाहर निकाल लेता है और उससे हमला कर देते हैं जियान के ऊपर, जिस वजह से कुछ ही पल के अंदर वो जियान के पीछे आ जाता है और जियान की गर्दन के ऊपर हमला कर देता है। पर तभी जियान अपनी थ्री थाउजेंड लाइट मूवमेंट की स्पीड का यूज करता है और इसके अटैक को डॉज कर देता है। पर तभी यान वूटन फिर से जियान के पास आ जाता है और वो फिर से जियान के ऊपर हमला कर देता है, तो जियान फिर से और उसके अटैक को डॉज कर देता है और अपने मन में बोलते है इसकी दाव स्किल भी काफी ज्यादा अच्छी है क्योंकि आज से पहले कोई भी मेरी थ्री थाउजेंड लाइट मूवमेंट के सामने टिक नहीं पाया है। पर तभी जन यान वूटन से थोड़ा सा दूर जाके टेलीपोर्ट हो जाता है। ये देखिए यान वूटन बोलता है सच में ये तुम्हारी दाव टेक्निक मुझे काफी ज्यादा पसंद आई है, इसलिए मैं जब भी इसे तुमसे ले लूंगा उसके बाद जो मेरी स्पीड है किसी भी थाउजेंड लेवल की वॉरियर से डबल हो जाएगी। और ये बोल के वो अपनी एक दाव टेक्निक का यूज करने लगता है, जिस वजह से आसमान में काफी सारे गोल्डन ब्लेड्स आ जाते हैं और उन सभी से वो जियान के ऊपर हमला कर देता है। तो जियान भी उससे बचने के लिए अपनी फ्लेम का एक सील बनाता है और उन सभी ब्लेडों से बहुत ही मुश्किल से बच जाता है। पर इस पास जो जियान था उसकी सटक चुकी थी, इस वजह से वो अपनी सी फ्लिपिंग सील को बनाने लगता है, जिस वजह से आसमान में एक बहुत ही बड़ा पाम बन जाता है। और इसे देखते जो यान बूटान होता है उसकी एकदम से धोती गीली हो जाती है क्योंकि उस पाम में से काफी ज्यादा भयानक एनर्जी निकल रही होती है। इसलिए यान वूटन उससे बचने के लिए अपने गोल्डन विंग से एक चेस्ट के सामने आर्मर बना लेता है। पर जियान को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता और जियान अपने पाम से उसके ऊपर हमला कर देता है। और जब जियान की सी फ्लिपिंग सील उससे जाके टकरा देता है उसकी सील को तोड़ देती है और जाकर यान वूटान की चेस्ट में पड़ती है। और इस वजह से जो यान वूटान होता है वो जाकर सीधा पहाड़ में घुस जाता है। ये सब देखे जो मू वैली के एल्डर होते हैं वो काफी ज्यादा शॉक हो जाते हैं और बोलते हैं मैंने इस यान वूटान से पहले ही बोला था ये लड़का कोई मामूली लड़का नहीं है, इस वजह से इसको हल्के में लेने की गलती बिल्कुल भी मत करना। पर चलो अच्छा ही हुआ क्योंकि कुछ टाइम पहले ये मेरी बेइज्जती कर रहा था ना, पर इस बेइज्जती की बात तो मेरी बेइज्जती कुछ भी नहीं है। और यहीं पे जीमा एम्पायर की वॉरियर का जो डर था पॉइजन सेक्ट का अब वो भी खत्म हो जाता है और फुल जोश में नारे लगाने लगते, ठरकी लीडर जिंदाबाद, ठरकी लीडर जिंदाबाद। और यहीं पे जो यान वो होता तो वो काफी तो गुस्से में आ जाता है और वो अपना खून पहुंचते हुए बोलता है साले हरामी लड़के आज तो मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। और वो काफी सारी गाली देने लगता है जियान को क्योंकि जियान ने भरे समाज में उसकी बेइज्जती कर दी थी। और इसी वजह से लिटिल पेटो के द्वारा दिए गए रूल्स को भी वो भूल जाता है और वो जियान के ऊपर जानलेवा हमला करने लगता है। तो जियान भी अपनी पूरी पावर के साथ उसके हमलों को रोकने की कोशिश कर रहा होता है, जिसमें जियान की हालत काफी तो खराब हो जाती है और जियान के मुंह से काफी ज्यादा खून भी निकल जाता है। तभी जियान अपनी हैवी शॉट को फिर से अपने पास बुला लेता है और यान वूटान के हमलों को उससे रोकने की कोशिश करने लगता है। और वहीं पे जो यान वूटान तो वो एकदम से बावला हो चुका था और लगे तेरी लगे तेरी लगे तेरी जियान पे बजा रहा होता है। और इस वजह से जो जियान की हालत थी वो और भी ज़्यादा खराब होने लगती है। और ये सब जब क्वीन मेडुसा देखती है तो वो काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और उसे जियान की काफ़ी ज़्यादा फ़िक्र होने लगती है और अपने मन में बोलती बस थोड़ी देर और जियान। और क्वीन मेडुसा से भी ज़्यादा टेंशन लिटिल फेरी डॉटर को होने लगती है और बोलती कि बस थोड़ी देर और मैं इसे बहुत ही जल्दी हरा दूँगी। इसी वजह से दोनों अपनी असली पावर के अंदर आ जाती है और लगे तेरी लगे तेरी बुरी तरीके से बजाने लगती है और अपनी खतरनाक खतरनाक दाव स्किल का यूज़ करने लगती है। और उन दोनों को इस तरीके से फाइट करते देख सभी लोग काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाते हैं क्योंकि उनमें से निकल रही थी भयानक एनर्जी जो कि आसपास के पहाड़ों को भी तोड़ रही थी। और यहाँ पे यान बूटन अपना एक फॉर्मेशन का यूज़ करता है और जियान के ऊपर उससे हमला कर देता है। तो जियान अपनी हैवी रोलर स्वॉर्ड से उसे रोकने की कोशिश करता है पर वो उसे रोक नहीं पाता और जियान की हेवी रोलर स्वॉर्ड उसके हाथ से छूट जाती है। तभी यान वूटन जियान के पास आ जाता है और उसके पेट में एक बहुत ही पावरफुल पंच जड़ देता है, जिस वजह से जियान के मुँह से काफ़ी ज़्यादा खून निकल आता है। तभी जियान भी उसके पेट में एक पंच जड़ देता है, जिस वजह से जियान वूटन थोड़ा सा पीछे खिसका हुआ चला जाता है और जियान इसी का फ़ायदा उठाता है और अपनी थ्री थाउज़ेंड लाइट मूवमेंट की मदद से वहाँ से थोड़ा पीछे आ जाता है। और तभी अचानक से जियान के पीछे यान वूटन आ जाता है और जियान के पीठ में एक बहुत ही पावरफुल पंच जड़ देता है, जिस वजह से जियान के मुँह से काफ़ी ज़्यादा खून बाहर निकलता है और जियान एकदम से बेजान हो जाता है और आसमान से गिरने लगता है। ये देखते हैं जो यान वूटान होता है वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि उसे लगता है कि उसने इस जंग को जीत लिया है। और यहाँ पे जिमा एम्पायर के बॉर्डर पे खड़े हुए लोग काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाते हैं और उदास होते हुए आइस एम्पायर बोलते हैं, क्या जियान अपने आप को बचा पाएगा? पर जीडिंग तो ऑलरेडी हार मान चुका होता है, इस वजह से वो आइस एम्पायर से बोलता है, सैंड एम्पायर और आइस एम्पायर जाकर मेरे भाई को बचा लो। ये सुन के जो आइस एम्पायर होते हैं वो अपने आइसी विंग्स को बाहर निकाल लेते और जियान को बचाने के लिए जाने लगते हैं। और इन पे जो जियान बेहोशी से गिर रहा होता है वो तो बस बेवकूफ़ बना रहा था, वो असलियत में बेहोश था ही नहीं और बोल रहा होता बस थोड़ी देर और बस हो गया। और यहाँ पे जो यान वोटन होता है वो आइस एम्पायर से पहले जियान के पास पहुँच जाता है और जियान से बोलता है, साले हरामी लड़के, तेरी वजह से मेरी पूरे समाज में बेइज्जती हो गई, मेरे को खून की उल्टियाँ करवाई, इसका नतीजा यही था। और यहाँ पे ये सुन के जियान बोलते बहुत बढ़िया, ऐसी डायलॉग मारता रहे थोड़ी देर और उसके बाद मैं तुझे मारूँगा। और यहाँ पे यान वूटन जियान के सर के ऊपर आ जाता है और अपने हाथ से उसके सर को पकड़ने लगता है, पर तभी जियान उसे डॉच करता है और उसके सर के ऊपर आ जाता है और बोलता है कि उल्लू बनाया, बड़ा मज़ा आया। और ये भी ये सब देखे जो यान वूटान होता है वो काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है और बोलता है ये लड़का सबसे उल्लू क्यों बना रहा था मुझे। तभी जन यान वूटान को गुस्से से देखता है और अपने हाथ को आंगली लेता है जिसमें होता है तीन हेवनली फ्लेम का एंग्री बुद्धा लोटस। और जब आइस एम्पर की नज़र उसके ऊपर पड़ती है तो आइस एम्पर अपना बैक गियर डालते और वहाँ से फुल स्पीड से बॉर्डर की तरफ़ भागने लगते हैं, क्योंकि उनको पता है ये किस तरीके से फूटता है, जब फूटता है तो चट्टी फाड़ देता है। और यहाँ पे जन अपना एंग्री बुद्धा लोटस से हमला कर देता है यान वूटान के ऊपर। पर जो यान वूटान था उसे अभी भी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता यहाँ पे चल क्या रहा है। और यहाँ पे जियन अपने एंग्री बुद्धा लोटस को अपने हाथ से कंट्रोल कर रहा होता है और जाकर यान वूटान की छाती के ऊपर ब्लास्ट कर देता है। और जब वो ब्लास्ट होता है तो उसमें से निकलती है भयानक एनर्जी, जिस वजह से पूरी वैली के अंदर एकदम से भूकंप आ जाता है, पहाड़ वहाड़ टूटने लगते हैं और आसमान से बड़े बड़े फ्लेम के क्लस्टर गिरने लगते हैं और आसमान में बन जाता है एक बहुत ही बड़ा फायर लोटस। और साथ ही जो फ्लेम लोटस में से जो एनर्जी निकली तो उससे काफ़ी सारे जो वॉरियर होते हैं वो घुटनों के बल आ जाते हैं। और यहाँ पे जो मुँह वैली की एल्डर थे वो ये देखते एकदम शॉक हो जाते हैं, उनको तो सदमा लग जाता है और अपने मन में बोल रहे होते इस वजह से इस लड़के ने बोला था अगर तुम्हें मिस्टी क्लाउड से डर लग रहा है ना तो मुझसे तो डबल डरना चाहिए। और ये बात उसने एकदम सही बोली थी क्योंकि ये तो उससे भी ज़्यादा खतरनाक है, इसलिए इस वीडियो को अभी के लिए यहीं पे खत्म कर दो वरना डर के मारे पैंट गीली हो जाएगी। पर ये वाला जो एपिसोड वो अभी खत्म नहीं हो क्योंकि दूसरी फाइट अभी भी चल रही है क्वीन वर्सेस पॉइजन गर्ल, वो आपको देखने को मिलेगी मेरे सेकंड चैनल Desi Masala Anime पर। पर फिलहाल के लिए इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।